Hello everyone, welcome to the Mentors Academy. आज हम लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक टॉपिक जिसका नाम है verb, इसको समझेंगे पूरे एकदम अच्छे तरीके से। इसके बाद आपको verb में कोई भी समस्या नहीं होगी। verb को आप इतने अच्छे से समझ जाएंगे कि आपको इसके बाद verb के लिए कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। फर्स्ट है हमारा कि verb. Verb क्या है? Verb को हिंदी में बोलते हैं क्रिया। जैसे कि हिंदी में देखने से ही पता चल रहा है, क्रिया का मतलब होता है कार्य, यानी वैसा शब्द जो जिससे किसी कार्य के होने या करने का बोध होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? Verb बोलते हैं। Verb ऐसा शब्द है, शब्द मतलब अक्षरों का समूह। Verb ऐसा अक्षरों का समूह है जिससे किसी के का, किसी कार्य होने या करने का बोध हो, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Verb बोलेंगे। क्लियर है? जैसे मैं एग्जाम्पल लीजिए, मैं बोल रहा हूँ अभी, तो क्या है? बोलना क्या है? Verb है। आप सुन रहे हैं, सुनना क्या है? Verb है। वे लोग सो रहे हैं, सोना क्या है? Verb है। उसी तरह से दुनिया में जितने कार्य करने वाले शब्द हैं, जैसे उठना, बैठना, सोना, जाना, आना, खाना, पीना, रहना, सारे क्या हैं? सारे verb हैं। इन सभी को क्या बोलते हैं? Verb बोलते हैं। यानी वैसे शब्द जिनसे कार्य होने का बोध हो, कार्य करने का बोध हो, उसे क्या बोलेंगे हम लोग? Verb बोलेंगे। परिभाषा में देखते हैं हम लोग, परिभाषा है the word which show the action और स्टेट ऑफ बीइंग। तो एक्शन तो हम लोगों ने देखा कि एक्शन उसे कहते हैं जिससे कार्य हो रहा है। जैसे हम बोल रहे हैं तो क्या हो गया? स्पीकिंग कर रहे हैं, बोल रहे हैं, ये क्या हो गया? कार्य हो गया। लेकिन स्टेट ऑफ बीइंग क्या होता है? स्टेट ऑफ बीइंग इसका मतलब होता है एग्जिस्टेंस। क्या होता है? एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस क्या होता है? यानी जिससे कोई चीज़ होने का बोध होता है, उसका अवस्था का बोध होता है, उसके उसको क्या बोलते हैं हम लोग? उसको बोलते हैं स्टेट ऑफ बीइंग। यानी verb एक ऐसा शब्द है जिससे एक्शन तो बोध होता ही है, उसके साथ उसके एग्जिस्टेंस का भी बोध होता है, उसके अवस्था का भी बोध होता है, उसको बोलते हैं, उसको भी बोलते हैं क्या है? वो verb है। पहले हम लोग देखते हैं एक्शन का एग्जाम्पल, उसके बाद देखते हैं स्टेट ऑफ बीइंग का एग्जाम्पल। एक्शन का एग्जाम्पल हम लोगों ने देखा था स्पीक, क्या हो गया? स्पीक बोलना, ये भी क्या है? एक्शन है। सोना, स्लीप, स्लीप क्या है? स्लीप मतलब सोना, ये भी एक्शन है। ईट, ईट क्या है? खाना, ये भी क्या है? action verb है। गिव, गिव क्या है? देना, ये भी क्या है? action verb है। क्लियर है? तो हम लोगों ने देखा कि action verb क्या होते हैं। Action verb है speak, sleep, eat, give, take, weep, ये सारे क्या हैं? Action verb है। यानी वैसा शब्द जिससे कोई कार्य होने का बोध हो, कोई कार्य करने का बोध हो, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग? उसको बोलेंगे कि हमारा ये action verb है, यानी कि verb है। अब verb के परिभाषा में हम लोगों ने एक शब्द देखा था जिसका नाम है state of being. State of being को समझिए। स्टेट ऑफ बीइंग का मतलब होता है एग्जिस्टेंस, यानी उसका अवस्था बतलाता है। किसका अवस्था बतलाता है? जो ऑब्जेक्ट होता है, जो हमारा नाउन होता है, उसका अवस्था बतलाता है, उसको बोलते हैं हम लोग कि वो स्टेट ऑफ बीइंग है, यानी कि वो भी एक verb है। तो एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। एग्जाम्पल है हमारा स्टेट ऑफ बीइंग का, मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ, वह दिल्ली में है, दिल्ली में है, आगरा यूपी में है, यूपी में है। ये तीन एग्जाम्पल हैं। फर्स्ट है मैं बीमार हूँ, इसमें ये मेरा अवस्था बता रहा है कि मैं क्या हूँ, मैं अभी बीमार हूँ। तो हूँ बीमार होने का कौन काम बता रहा, कौन बता रहा है, हूँ बता रहा है। इसलिए यहाँ पे जब इसका इंग्लिश बनाएंगे हम लोग, इसका अंग्रेजी बोलेंगे तो लिखेंगे I am इल। तो ये जो एम आएगा, एम किसके लिए आता है, हूँ के लिए आता है। इसलिए यहाँ पे एम हमारा अवस्था बता रहा है कि मैं बीमार हूँ अभी, इसलिए ये हो गया एक verb, एम का हो गया verb हो गया। सेकेंड एग्जाम्पल है हमारा, वह दिल्ली में है। कहाँ है अभी, दिल्ली में है, यानी कि कोई भी आदमी जो है वो कहाँ पे है, दिल्ली में है। तो उसका दिल्ली का अवस्था बता रहा है ना कि वो कहाँ पे है, दिल्ली में है। तो दिल्ली में है कौन सा है, तो है क्या है, एक verb है। Verb क्या है, है भी क्या है, verb है। जैसे आगरा, आगरा यूपी में है। आगरा कहाँ पे है, यूपी में है। तो इसके बारे में हम लोग को बता रहा है ना कि आगरा कहाँ पे है, यूपी में है। ये भी क्या है, स्टेट ऑफ बीइंग का एग्जाम्पल है, यानी एग्जिस्टेंस का एग्जाम्पल है कि आगरा यूपी में एग्जिस्ट करता है, वह दिल्ली में अभी एग्जिस्ट करता है, मैं अभी बीमार हूँ। तीनों जो शब्द हैं ये बता रहे हैं कि ये एक verb है जो verb of state of being verb है। क्लियर हो गया सभी लोगों को। अब हम लोग आगे देखते हैं verb के टाइप के बारे में कि verb के कितने प्रकार होते हैं, कितने प्रकार में इनको बांटा गया है। चलिए शुरू करते हैं। आपको वीडियो कैसा लग रहा है, अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक बटन दबाते चलिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने types of verb के बारे में कि verb के कितने टाइप होते हैं। तो देखिए verb को मेनली हम लोग दो भाग में बांटे हैं। कौन कौन भाग में, एक है helping verb और दूसरा है हमारा main verb. एक है helping verb यानी सहायक क्रिया, दूसरा है main verb यानी कि मुख्य क्रिया। Verb को दो भाग में बांटे, एक सहायक क्रिया हो गया, एक main verb हो गया। अब सहायक क्रिया क्या है इसको समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग main verb को समझेंगे। देखिए सहायक क्रिया, सहायक क्रिया ऐसा verb है जो टेंसेस बनाने में, सेंटेंस को पूरा करने में main verb का सहायता करते हैं। आप लोग जानते हैं कि कोई भी चीज़ जब बनता है, गाड़ी अगर मान लीजिए बना रहे हैं तो उसमें सिर्फ एक ही अगर मेन इंजन लगा दिया जाए तो गाड़ी चलेगा नहीं चलेगा। उसमें कुछ सहायता करने के लिए अदर पार्ट्स भी लगाए जाते हैं। उसी तरह किसी भी सेंटेंस को पूरा करने के लिए, उसका मतलब बताने के लिए, उसको हम लोग टेंसेज में यूज करने के लिए हम लोग सहायक क्रिया का यूज करते हैं। तो सहायक क्रिया के अलग-अलग प्रकार हैं। जैसे एक होता है डू, जो प्रेजेंट में हम लोग यूज करते हैं वो हो गया डू। इसके अलावा बी होता है, इसमें हम लोग इसका अलग अलग रूप देखते हैं, इज हो गया, एम हो गया, आर हो गया, ये सारे क्या हैं, helping verb के एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा हैव में होते हैं, हैज होता है, हैड होता है, हैड होता है, ये सारे क्या हैं, ये सब helping verb के एग्जाम्पल हैं। ये सब क्या है, helping verb है जो वाक्य में आकर सहायता करते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोगों ने देखा था I am इल, मैं बीमार हूँ, यू आर टीचर, तुम शिक्षक हो, ही इज़ मैन, वह आदमी है, ये सारा यूज करते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा जैसे हैज़ हैव का, कोई चीज़ जब अपन बताना होता है कि ये मेरे पास है, उस पर अधिकार दिखाना होता है, तब हम लोग हैज़ हैव का यूज करते हैं। जैसे मेरे पास एक गाय है तो बोलेंगे आई हैव अ काउ, यानी मेरे पास एक गाय है। जब हम अपने गाय को दिखा रहे हैं कि वह मेरे पास है, यानी उस पर मेरा अधिकार है, तब हम लोग हैव का यूज कर रहे हैं। तो हैव कौची हो गया, हैव भी एक helping verb हो गया, उस सेंटेंस को बनाने में सहायता कर रहा है। क्लियर हो गया सभी लोगों को। नेक्स्ट है हमारा मॉडल्स। मॉडल क्या होते हैं? देखिए मॉडल भी है, मॉडल भी एक helping verb का ही रूप है, लेकिन इसको अलग कर दिया, अलग स्पेशलाइज कर दिया गया है कि मॉडल इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हम लोगों का पावर दिखाता है, एबिलिटी दिखाता है। जैसे आई कैन डू इट, मैं ये कर सकता हूँ। मे गॉड हेल्प यू, इसमें इच्छा बताया जा रहा है कि भगवान आपकी मदद करे, ये मेरा इच्छा बता रहा है। मुझे जैसे you should do this, you should do this, इसमें ये बता रहा है कि आपको यह करना चाहिए। तो ये सारे इसमें हमारे हमारी योग्यता, एबिलिटी, इच्छा, इसको व्यक्त करता है, इसीलिए इसको helping verb से अलग करके मॉडल्स नाम दे दिया गया। क्या दे दिया गया? मॉडल्स नाम दे दिया गया। अब हम लोग आते हैं हमारा जो अगला पॉइंट है main verb. main verb क्या है? तो देखिए अभी हम लोगों ने जो पहले एग्जाम्पल दिया था verb का, जहाँ पे हम लोग verb का डेफिनेशन पढ़ रहे थे, वहीं पे हम लोगों ने जितना एग्जाम्पल दिया था वो सभी क्या है, verb हैं, वो भी क्या है, main verb है। जैसे देखिए हम लोग verb जो भी main verb यूज करते हैं उसमें लास्ट में ना आता है, जैसे खाना, पीना, सोना, जाना, उठना, बैठना, लास्ट में ना जरूर आएगा। जितने सारे main verb हैं उसमें लास्ट में क्या आएगा, हमेशा हमेशा ना आएगा। जैसे अभी हमने एग्जाम्पल दिया ना, उठना, बैठना, सोना, आना, जाना, गाना, पीना, रहना, सारे क्या हैं, main verb के एग्जाम्पल हैं। तो main verb के वर्ड में आखिरी में क्या आएगा, हमेशा हमेशा ना आएगा, उसको बोलेंगे हम लोग का main verb है। main verb किसी भी सेंटेंस में मुख्य क्रिया का काम करता है या पूरे सेंटेंस को मतलब प्रदान करता है। क्लियर हो गया। अब आते हैं main verb को दो भाग में बांटा गया। कौन कौन दो भाग हैं, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव। main verb को दो भाग में बांटा गया, ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव। देखिए ट्रांजिटिव का क्या होता है, इनट्रांजिटिव क्या होता है, इसको समझते हैं हम लोग। फर्स्ट देखते हैं हम लोग, फर्स्ट है हमारा ट्रांजिटिव की, ट्रांजिटिव verb. ट्रांजिटिव verb उसे बोलते हैं जिस verb के बाद कोई ऑब्जेक्ट आता है उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांजिटिव verb है। जिस verb के बाद कोई ऑब्जेक्ट आ जाए, यानी कि कर-, कर्ता जो काम कर रहा है उसका फल किसी और ऑब्जेक्ट पर पड़े, उसको बोलते हैं ट्रांजिटिव verb है। एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग ट्रांजिटिव verb का। जैसे मैं आई विल टीच यू, देखिए यहाँ पे आया है आई विल टीच यू। अब इसमें कहेंगे सर ये मॉडल भी verb बताए थे, टीच भी verb हो गया क्योंकि पढ़ा रहे हैं, तो इसमें दो दो verb हैं। तो याद रखिएगा एक सेंटेंस में एक से अधिक भी verb आ सकते हैं। कोई ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें सिर्फ एक helping verb आएगा, कोई ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें सिर्फ एक main verb आएगा, कोई ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें दोनों आ जाएंगे। तो दोनों आ सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है, दोनों आया जा सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आई विल टीच यू, इसमें ये बताया जा रहा है कि मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा, मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा। आई विल टीच यू का मतलब क्या हुआ, मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा। तो इसमें टीच क्या हो गया, टीच हमारा है main verb. अब इस main verb का असर यानी पढ़ाने का असर किस पे पड़ेगा, आप पे पड़ेगा। यानी अगर मैं पढ़ाऊंगा आपको तो आपका दिमाग तेज होगा, आप बहुत सारा नॉलेज गेन करेंगे। इसलिए यू क्या हो गया, यू हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। कोई भी सेंटेंस बनाने के लिए हमने पहले पढ़ चुका है कि सेंटेंस बनाने के लिए हमें तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। एक होती है सब्जेक्ट, दूसरा होता है verb और तीसरा होता है ऑब्जेक्ट। तो हम लोग इस वीडियो में हम लोग verb को समझ रहे हैं। पहले हम लोगों ने सब्जेक्ट पढ़ चुका है कि सब्जेक्ट वह होता है जो, जो नाउन या प्रोनाउन वाक्य के पहले आते हैं उसे सब्जेक्ट कहा जाता है, और काम करने का असर जिस पर पड़ता है उसको हम लोग ऑब्जेक्ट बोलते हैं। तो ये जो पढ़ाने का असर किस पे पड़ेगा, आप पे पड़ेगा। तो यू क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो टीच के बाद जब ऑब्जेक्ट आ गया तो इसको बोलेंगे ट्रांजिटिव verb है, यानी सकर्मक क्रिया है। क्या है, सकर्मक क्रिया। याद रखिएगा सब लोग कि ट्रांजिटिव verb जो है इसको ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है। ट्रांजिटिव verb में ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है। जितना ट्रांजिटिव verb है सब में ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए होता है, बिना ऑब्जेक्ट का ट्रांजिटिव verb नहीं होता है। अब आते हैं अपने इनट्रांजिटिव verb पे। इनट्रांजिटिव verb का मतलब हुआ इसको ऑब्जेक्ट का जरूरत नहीं है, ऑब्जेक्ट का जरूरत नहीं है, ये अकेले अपने आप ही काम कर लेता है। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग इनट्रांजिटिव verb का। इनट्रांजिटिव verb का एग्जाम्पल लेते हैं। फर्स्ट है हमारा जैसे आई गो, मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ, कहाँ जाता हूँ, क्यों जाता हूँ, किसके लिए जाता हूँ, कब जाऊँगा, कुछ भी नहीं पता है हमें, कुछ भी नहीं पता है। तो इसमें इसमें तो आई हो गया सब्जेक्ट और गो हो गया verb, गो हो गया verb, इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। तो कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो आप कहोगे सर आपने कहा था कि किसी भी सेंटेंस को पूर्ण करने के लिए हमें तीन चीज़ों की आवश्यकता है, सब्जेक्ट होनी चाहिए, verb होनी चाहिए, ऑब्जेक्ट होनी चाहिए। तो ऑब्जेक्ट तो इसमें है नहीं, तो सेंटेंस पूरा कैसे हुआ? याद रखिएगा किसी भी सेंटेंस को पूरा करने के लिए ये तीन चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे सेंटेंस होते हैं जिनमें सिर्फ सब्जेक्ट और verb के काम चल जाता है, उन्हें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है, और उन्हें जब जिन्हें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है उसी सेंटेंस में इंट्रांजिटिव verb का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? इंट्रांजिटिव verb का प्रयोग किया जाता है। I hope कि सभी को क्लियर हो गया होगा। एक बार फिर से हम लोग रिवीजन कर लेते हैं शॉर्ट में, शुरू से देखते हैं। Verb, verb का मतलब होता है क्रिया। Verb का मतलब क्या होता है? क्रिया, यानी वैसा शब्द जिससे किसी के कार्य होने या फिर कार्य करने का बोध होता है उसे हम लोग बोलते हैं verb है। उसके बाद हम लोग एग्जाम्पल देखा है, उठना, बैठना, सोना, गाना, रहना, जितने सारे हैं सारे क्या हैं? Verb हैं। अब verb को हम लोगों ने दो भागों में कैटेगराइज किया। कौन कौन दो भाग था? helping verb और main verb. Helping verb क्या करता है? Helping verb टेंसेज में सहायता करते हैं, यानी सेंटेंस बनाने में सहायता करते हैं। सेंटेंस को बनाने के लिए हमें helping verb की आवश्यकता होती है। उसके बाद main verb क्या होते हैं? तो main verb ऐसे होते हैं जिनके अंत में हमेशा ना आता है, जैसे लिखना, पढ़ना, सोना, जाना, उठना, बैठना, रहना, गाना, सारे क्या हैं? Main verb के एग्जाम्पल हैं। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि main verb को दो भाग में बांटा गया। कौन कौन दो भाग हैं? फर्स्ट है ट्रांजिटिव verb और दूसरा है इंट्रांजिटिव verb. याद रखिएगा ट्रांजिटिव verb यानी सकर्मक क्रिया, इंट्रांजिटिव verb यानी अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया उसे कहते हैं जिसमें हमें verb की, verb के बाद ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है, उसको बोलते हैं सकर्मक क्रिया, और जिसमें verb की आवश्यकता नहीं होती है उसे बोलते हैं अकर्मक क्रिया। क्लियर है सभी लोगों को? I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। धन्यवाद।